News sponsored by super 35 coaching institute Rewa. नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS में पूजा।
रीवा कलेक्टर मनोज पुष्प ने जिले के सभी नागरिकों से अपील की है कि प्रदेश में कोविड के एक्टिव प्रकरणों की बढ़ती संख्या को देखते हुए कोविड जैसी घातक बीमारी से अपने और अपने परिवार को सुरक्षित रखने के लिए आज 29 जून को टीकाकरण महाअभियान में नज़दीकी बूथ पर पहुंचकर उम्र अनुसार वांछित डोज का टीकाकरण कराकर कार्यक्रम को सफल बनाने में सहयोग प्रदान करें। उल्लेखनीय है कि कलेक्टर मनोज पुष्प और जिला पंचायत सीईओ स्वप्निल वानखेड़े द्वारा विगत दिनों जिला स्वास्थ्य समिति की समीक्षा बैठक में कोविड टीकाकरण कार्यक्रम में प्रगति की समीक्षा की गई थी, जिसमें 15 से 17 वर्ष, 12 से 14 वर्ष समूह के द्वितीय डोज एवं 60 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों में प्रिकॉशन डोज की प्रगति अपेक्षित नहीं पाई गई। कलेक्टर मनोज पुष्प ने तत्काल कार्य योजना बनाकर शेष टीकाकरण कार्य पूर्ण करने के निर्देश दिए। जिला पंचायत के सीईओ स्वप्निल वानखेड़े ने स्वास्थ्य विभाग, शिक्षा विभाग और महिला बाल विकास की बैठक में पात्र हितग्राहियों को चिन्हित कर टीकाकृत करने हेतु महाअभियान की कार्य योजना बनाने के निर्देश दिए। सीएमएचओ डॉक्टर एनएन मिश्रा ने जानकारी देते हुए बताया कि जिले भर में 300 से अधिक टीकाकरण बूथ बनाए गए हैं, जो सभी उप स्वास्थ्य केंद्रों, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों, सिविल और जिला अस्पताल में बनाए गए हैं। इसके अतिरिक्त मोबाइल टीम द्वारा भी टीकाकरण किया जाएगा। जिला टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर बसंत अग्निहोत्री ने बताया कि 60 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों के प्रिकॉशन डोज के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है।